Hello children, good morning. मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ क्लास फर्स्ट की एसएसटी का लेसन नंबर सेकंड, जिसका नाम है GROWING UP, बड़े होना, मतलब वृद्धि करना या फिर बड़े होना। ऑल लिविंग थिंग्स ग्रो, सारे सजीव प्राणी क्या करते हैं, ग्रो करते हैं। It is an essential part of the life of all organism. जो जितने भी सजीव प्राणी होते हैं ये उनके जीवन का क्या होता है, मुख्य भाग होता है या फिर मुख्य हिस्सा होता है वृद्धि करना। All organism have three basic requirements to live and grow. सारे सजीव प्राणियों की तीन बेसिक रिक्वायरमेंट्स रहती हैं बड़े होने के लिए, वृद्धि करने के लिए, मतलब उनकी तीन मुख्य आवश्यकताएँ होती हैं। They need air to breathe, उन्हें हवा की आवश्यकता होती है सांस लेने के लिए। वाटर टू ड्रिंक, पानी की आवश्यकता होती है पीने के लिए। एंड फूड टू ईट, और भोजन की आवश्यकता होती है खाने के लिए। तो ये जो तीन आवश्यकताएँ हैं इनके बिना मानव जीवन क्या है, असंभव है। इनमें से अगर हमें एक भी नहीं मिलेगा तो इंसान जीवित नहीं रह सकता। अगर हमें हवा नहीं मिलेगी तो हम वैसे भी मर जाएँगे, अगर हमें पानी नहीं मिलेगा तो भी हम मर जाएँगे, नहीं रह सकते उसके बिना। और अगर हमें खाना नहीं मिलेगा तो कुछ दिन तक तो हम जीवित रहेंगे, उसके बाद क्या होगा, हम मर जाएँगे। इसलिए ये जो तीन आवश्यकताएँ हैं, पानी, भोजन और हवा, ये तीन कैसी हैं, मुख्य आवश्यकताएँ हैं। आ बेबी, एक बच्चा। You are born a baby, जब आप एक छोटे बच्चे की तरह पैदा होते हो। Your parents fed you whenever you were hungry. Your parents, आपके माता पिता, फेड यू भोजन, आपको भोजन कराते हैं। व्हेनेवर, जब कभी, यू वर हंग्री, जब आप कभी भूखा महसूस करते हो तो आपको क्या कराते हैं, वो भोजन कराते हैं। They change your clothes each time you wet them, और वो जब आप उनके अपने कपड़ों को गीला कर लेते हो तो वह प्रत्येक समय जब भी आप अपने कपड़ों को गीला करते हैं तो वह उनको क्या करते हैं, बदलते हैं। They cared for you when you were ill, और वो आपकी देखभाल करते थे, मतलब आपकी देखभाल करते थे जब भी आप बीमार पड़ते थे या फिर कुछ भी होता था तो वह आपकी क्या करते थे, बहुत ही ज़्यादा देखभाल करते थे। आ स्कूल गोइंग चाइल्ड, एक स्कूल जाने वाला बच्चा। Now you have grown big and strong. Now you have grown, अब आप लोग इतने बड़े हो गए हो, बिग एंड स्ट्रॉन्ग मतलब आप लोग मजबूत और थोड़ा बड़े हो गए हो। You can do many activities on your own, तो आप क्या कर सकते हो, बहुत सारी एक्टिविटीज़ मीन्स होता है काम या क्रियाविधि आप अपने हाथ से कर सकते हो, स्वयं से कर सकते हो। You can eat yourself, जैसे आप लोग स्वयं से खाना खा सकते हो, खाना तो सारे बच्चे स्वयं से ही खाते होंगे। You can brush your teeth and bath yourself, और आप मतलब हम स्वयं से ब्रश कर सकते हैं और क्या कर सकते हैं, नहा भी सकते हैं।
Some you have even started dressing up yourself और कुछ बच्चे क्या करने लगते हैं, अपने हाथ से कपड़े पहनने लगते हैं, करने लगते हैं ना, कपड़े पहनने लगेंगे। Now you also carry your bag on your shoulders और जब आप स्कूल जाते हो तो अपना बैग अपने पेरेंट्स की बजाय आप अपने कंधों पर ही टांग कर स्कूल जाते हैं। तो क्या है, अब क्या बताया है, पहले उन्होंने बताया था एक बेबी के बारे में कि जब आप छोटे थे, जब आप पैदा हुए थे तो आपकी माता पिता आपकी आपकी माँ और आपके माता पिता दोनों आपकी कितनी केयर करते थे कि आपके, आपको जब आप भूख लगती तो आपको भोजन कराते थे, जब आप कपड़े गीले करते थे तो वो आपके चेंज करते थे, जब आप बीमार पड़ते थे तो वो आपकी देखभाल करते थे। फिर उन्होंने बताया कि जब बेबी से थोड़े बड़े होते हैं, जब स्कूल जाने लायक हो जाते हैं हम, तो क्या करने लगते हैं, थोड़े हम बड़े हो जाते हैं और मजबूत स्ट्रांग हो जाते हैं, तो क्या करने लगते हैं, बहुत सारे काम अपने यहाँ से अपने स्वयं से करने लगते हैं, जैसे खाना खाना है, ब्रश करना है, नहाना है और कपड़े पहनना है, स्कूल जाना है, बैग लेना है, तो ये सब क्या करने लगते हो आप लोग अपने हाथ से अपने स्वयं से करने लगते हो। अब आता है stage of human life. Stage means होता है अवस्था, ऑफ मीन्स की ह्यूमन मीन्स मानव, लाइफ मीन्स जीवन। तो मानव जीवन की अवस्थाएँ। As you will grow older, जैसे ही आप मतलब थोड़ा स्कूल जाने से उससे बड़े होते हो, जैसे ही आप बड़े होते हैं, you will become more and more independent. और जैसे ही आप बड़े होते जाते हो तो क्या होता है कि आप मोर एंड मोर इंडिपेंडेंट, मतलब आप स्वतंत्र से स्वतंत्र होते जाते हो। जैसे पहले आप छोटे रहते हो तो कुछ काम करने के लिए या कुछ पैसों के लिए आपको अपने पेरेंट्स पर डिपेंड रहना पड़ता है कि मैं वहाँ बाहर जा रहा हूँ, मुझे ये चाहिए या फिर कुछ भी चाहिए, तो आप उनसे पूछ कर ही सारा काम करते हो। लेकिन जैसे ही आप बड़े होते हो तो आप अपने डिसीजन क्या करने लगते हो, खुद से लेने लगते हो, खुद से कुछ काम करने लगते हो और आप बड़े होते होते ज़्यादा स्वतंत्र होते जाते हैं। Growth is a continue continuous process. जो वृद्धि है, जो बड़े होने की प्रक्रिया है, जो वृद्धि है, वो लगातार होने वाली प्रक्रिया है, मतलब वो लाइफ टाइम चलती रहती है। आपने देखा होगा जब आप पहले छोटे थे तो आप तब भी ग्रो कर रहे थे, उससे बड़े हुए तब भी कर रहे, और फिर जैसे हम लोगों की हम लोगों की एज की हैं जो वो भी ग्रो कर रहे हैं, और फिर जो हम लोगों से बड़े हैं वो भी ग्रो कर रहे हैं। तो जो वृद्धि है वो एक ऐसी प्रक्रिया है जो जीवन भर मतलब लाइफ टाइम चलती है। A baby grows into a child, एक छोटा बच्चा होता है, मतलब एक छोटा बेबी होता है, वो किसमें बदल जाता है, एक बच्चे में बदल जाता है। A child grows into adult, और एक बच्चा होता है जो वो एक वयस्क व्यक्ति में बदल जाता है। An adult grows old with time, और एक एडल्ट मतलब एक जो वयस्क व्यक्ति होता है वो समय के साथ क्या हो जाता है, बूढ़ा हो जाता है। वो समय के साथ कैसे कहाँ मतलब उसकी वृद्धि किस ओर होती है, बूढ़े होने की ओर, मतलब वह समय के साथ बूढ़ा हो जाता है।
अब आता है animals and their young ones. Animals जानवर और उनके बच्चे। लाइक ह्यूमन बीइंग मानव जीवन की तरह ऑल अदर ऑर्गेनिज्म दूसरे प्राणी भी ग्रो विद टाइम समय के साथ क्या करते हैं, वृद्धि करते हैं। जैसे इंसान वृद्धि करता है वैसे ही जानवर भी वृद्धि करते हैं। जैसे इंसान बच्चे, इंसानों के बच्चे होते हैं वैसे ही जानवरों के बच्चे होते हैं। पहले उनके बच्चे दूध पीते हैं, फिर घास खाने लगते हैं। जैसे छोटे बच्चे पहले दूध पीते हैं और फिर वो बड़े होकर खाना खाने लगते हैं ना, वैसे ही इंसानों के ही जैसे जानवरों की भी वृद्धि की प्रोसेस क्या होती है, चलती है। A foal into a horse, जो घोड़े का बच्चा होता है वो पहले क्या रहता है, फाउल रहता है, फिर वो बड़ा होकर क्या बन जाता है, घोड़ा बन जाता है। A lamb grows into a sheep, और जो भेड़ का बेबी रहता है मेमना, तो वो बड़ा होकर क्या बनता है, भेड़ बनता है। आ कब, और जो उसके कब टाइगर, टाइगर चीता रहता है या फिर जो शेर वगैरह रहते हैं उनका बेबी भी छोटा होकर क्या, छोटे में कब रहता है जो वो बड़ा होकर क्या बन जाता है, टाइगर बन जाता है। A caterpillar grows into a butterfly, और जो कैटरपिलर रहती है वो बड़े होकर क्या बनती है, मतलब वो वृद्धि कर कर क्या बन जाती है, बटरफ्लाई बन जाती है। लाइक ह्यूमन बीइंग मानव जीवन की तरह the young animals also depend on their parents, और जो मानव जीवन की तरह ही जो जानवरों के छोटे बच्चे रहते हैं वह पूर्णतः अपने माता पिता के ऊपर निर्भर रहते हैं। फॉर their needs, अपनी आवश्यकताओं के लिए, मतलब जैसे इंसानों के बच्चे जब छोटे रहते हैं तो वह अपने पेरेंट्स पर डिपेंड रहते हैं सारी चीज़ों के लिए, मतलब भोजन हर एक चीज़ के लिए रहते हैं, शेल्टर के लिए भी, भोजन के लिए भी। तो ऐसे ही जानवरों के बच्चे भी जब छोटे रहते हैं तो वह किस पर डिपेंड रहते हैं, अपने पेरेंट्स पर डिपेंड रहते हैं। As these young ones grow they learn to survive independently, और जैसे ही उनके बच्चे क्या होते हैं, वृद्धि करते हैं और तो वे भी सीख जाते हैं स्वतंत्र रूप से जीना। जैसे ही हम बड़े होते हैं तो हम स्वतंत्र रूप से रहना सीख जाते हैं, वैसे ही जानवरों के बच्चे भी जैसे ग्रो करते हैं, वृद्धि करते हैं, वैसे ही वह भी स्वतंत्र रूप से जीना सीख जाते हैं। अब आते हैं आप लोगों के fill in the blanks. We need air, हमें आवश्यकता होती है एयर हवा, वाटर पानी एंड फूड मीन्स भोजन, टू ग्रो वृद्धि करने के लिए। हमें वृद्धि करने के लिए किसकी आवश्यकता होती है, हवा, पानी और भोजन की। All the living things grow, सारी सजीव प्राणी क्या करते हैं, वृद्धि करते हैं। A baby grows into a child, और जो एक छोटा बेबी होता है वो वृद्धि करके क्या बन जाता है, बच्चा, मतलब बड़ा बच्चा बन जाता है। A lamb grows into a sheep, और एक जो मेमना होता है वो वृद्धि करके क्या बन जाता है, सीप बन जाता है।
ये है आपकी मैचिंग वर्ड, वो उसमें ज़्यादा उसमें ऐसी मैचिंग वाली थी, मैंने उनको राइट करके सामने सामने लिख दिया है। जैसे कैट का किटन, कैट के बेबी को क्या बोलते हैं? किटन। सीप के बेबी को लैम्ब, डॉग के बेबी को पप्पी, बटरफ्लाई के बेबी को कैटरपिलर, काउ के बेबी को काफ और डियर के बेबी को फाउन। तो मैंने सामने सामने राइट कर दी हैं, आप लोग उसको उनको सामने से ही कर लीजिए। ये हैं आपकी मीनिंग्स, आपको मीनिंग्स करनी है तो मैंने मीनिंग्स भी राइट कर दी हैं, तो आप लोग इनको भी कर लीजिए। और बाकी आपका ये क्या हो गया, फर्स्ट क्लास का एसएसटी का लेसन नंबर सेकंड कंप्लीट हो गया। ये आपकी मीनिंग्स हैं, ये आपकी मैचिंग वर्ड हैं और बाकी ये लेसन ये फिर ब्लैंक्स हैं। Thank you all.